जय श्री राम सभी भक्तों को जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हो गए हैं और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें आप बताइए कि कैसे जानें कि हमारे ऊपर कौन से देवी देवता की कृपा है। क्या हमारे कुल के देवता की है या हमारे इष्ट की है, गुरु की है या क्या कौन से देवी देवता की है। तो आज की वीडियो इसी विषय पे होने वाली है, हमारे साथ अंत तक बने रहिए तभी आपको सारी वीडियो समझ में आती है। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके भी रखिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही आपके फोन में पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। ईश्वरीय कृपा, ईश्वरीय कृपा सभी के ऊपर होती है। किसी के रूप में प्रत्यक्ष रूप में होती है, किसी के अप्रत्यक्ष रूप में होती है। जब हम भगवान की पूजा करते हैं, उनकी याचना करते हैं, उनकी साधना करते हैं, तो शक्तियां भी हमें प्राप्त होती हैं। लेकिन उन शक्तियों के कुछ ऐसे इंडिकेटर होते हैं जो हम समझने में असमर्थ होते हैं। अगर हम उन्हें समझ जाते हैं तो हम जान जाते हैं कि हमारे शरीर पर कौन सी दिव्य शक्ति काम कर रही है, किसकी शक्ति काम कर रही है। मान लीजिए अगर आप हनुमान जी की भक्ति कर रहे हो, हनुमान जी की पूजा करते हो, साधना करते हो, सुबह शाम उनकी तपस्या करते हो, तो हनुमान जी के वीर आपके शरीर पर आएंगे ही आएंगे। वो क्योंकि जो भगवान की पूजा करता है, जिस भी देवी देवता की पूजा आराधना करते हैं, उस देवी देवता की कृपा जो है शरीर पर आती है। फिर होती है कि खानदान की कृपा। खानदान में अगर मान लीजिए कोई आपके बाबा, कोई आपके दादा, कोई आपके दादा गुरु मान लो हनुमान जी के भगत थे, तो उनकी कृपा और उन्होंने हनुमान जी की कृपा को प्राप्त कर लिया था, तो वो भी स्वयं एक कृपा रूप लेकर आपके शरीर पर वास करते हैं। आपके उसी को ही पितृ और देव पितृ कृपा कहते हैं। तीसरी बात ये होती है कि जब मान लीजिए कुल देवी देवता श्रेष्ठ कृपा, कुल देवी देवता की श्रेष्ठ कृपा कैसे आपको प्राप्त होती है कि क्योंकि परिवार के ऊपर अगर कुल देवी देवता का वास है, हम अपने इष्ट देवता की तो पूजा करते ही करते हैं, लेकिन परिवार के अंदर अगर कोई जागृत शक्ति की पूजा हो रही है और काफी लंबे समय से हो रही थी, पीछे भी हो रही थी और आगे भी हो रही है, तो खानदानी कुल देवी देवता की दिव्य कृपा जो है आपके ऊपर रहती है। कुल की श्रेष्ठ देवी देवता की कृपा अगर आपके ऊपर रहती है तो आपके पितरों की कृपा भी आपके ऊपर ऑटोमेटिक ही रहेगी। अब होता है कि हम मान लो माँ दुर्गा की पूजा करते हैं, माँ दुर्गा की पूजा करते हैं, हमारा लगन लगती है हनुमान जी की प्रति, तो इसमें भी संदेह बहुत व्यक्तियों के मन में रहता है कि ऐसा क्यों है। इस पर भी मैंने एक वीडियो बना रखी है कि अगर आप दुर्गा माँ की पूजा कर रहे हो और ध्यान जा रहा है माँ, माँ, हनुमान जी के प्रति, तो ऐसा आप संदेह से किस प्रकार से पीछा छुड़ा सकते हो, क्योंकि ऐसा जो है बहुत सारे भक्तों के साथ जो है होता है।
हनुमान जी के
लेकिन इसमें घबराने की आवश्यकता नहीं है। अगर हनुमान जी की कृपा आपका आपके ऊपर है तो माँ दुर्गा की कृपा भी आपके ऊपर रहेगी।
उसके बाद ऐसे तैतीस कोटि देवी देवता हैं हर घर के अंदर जिसकी पूजा होती है। सबसे ज्यादा पितृ की पूजा जो है आपके, क्योंकि अमावस्या पे, जैसे कि हर महीने अमावस्या पर अमावस्या आती है तो कई बार ऊत पितृ की भी कृपा आपके घर में होती है। ऊत पितृ क्या होता है, मेरी वीडियो बनी हुई है, उस वीडियो को डिटेल से देखना। ऊत पितर पितृ पितृ जो होता है वो तीन साल से लेकर दस साल के बीच की आयु का जो बच्चे एक्सपायर होते हैं वही घर में ऊत बनते हैं। ऐसे पितृ जो है, ऐसे जो पितृ है, उठा लो, वो क्या करते हैं आपके घर के अंदर जो है डिस्टर्ब, आपके घर के अंदर जब एक ऊत बिगड़ता है, जब एक ऊत बिगड़ता है तो वो सौ भूत के समान हो जाता है। लेकिन जब एक ऊत सुधरा हुआ होता है और देव श्रेणी में होता है, तो जब आप उसको पूजते हो तो वो आपके घर में एक देव पितर के समान हो जाता है। तो आपके घर में हर प्रकार की बुराई, हर प्रकार की लड़ाई, हर प्रकार के कष्टों से आपको मुक्ति दिलाता है। ऐसे ही हमारे ऊपर जो है देवी देवताओं की कृपा बनी रहती है, लेकिन वो हमें इंडिकेटर देते हैं, जैसे कि घर के अंदर सुगंध आना, आपके घर के अंदर आपको स्वप्न में आपको वानर रूप में दर्शन देना, जैसे हनुमान जी की कृपा है तो बार बार दर्शन होते हैं।
खुशबू।
कई बार ऐसे मंदिरों के दर्शन भी हमें होते हैं, देखने को मिलता है कि मैंने कल भी परसों भी एक वीडियो बनाई थी कि सपने में अगर आपको हनुमान जी के मंदिर के दर्शन दिख रहे हैं तो किस प्रकार से आप जान सकते हो, क्योंकि अगर आपको हनुमान जी के मंदिर के दर्शन दिख रहे हैं तो हनुमान जी की कृपा आपके ऊपर है ही। अगर माँ कालका की आपको दिखती है सवारी आते हुए, ऐसे क्वेश्चन जो है, ये जो वीडियो बनाने का उद्देश्य ये है क्योंकि कई बार व्यक्ति जो है लाइव स्ट्रीम के अंदर भी पूछते हैं कि मेरे ऊपर किसकी कृपा है, मेरे ऊपर किसकी कृपा है। जो जिस भक्त, भक्त जिसकी भक्ति करता है, जिस इष्ट आराध्य की भक्ति करता है, उसकी कृपा उनके ऊपर बनती ही बनती है।
क्या अ, क्या अगर हम पितरों की अ, अगर पूजा करते हैं तो क्या पितरों की भी हमारे ऊपर सवारी या कृपा आ सकती है? उसमें कैसे हम जानें?
आ सकती है अगर पितरों की कृपा, अगर आपके पितृ श्रेष्ठ है, भक्ति भाव, जैसे मैंने शुरू में बताया कि आपके दादा परदादा दादा गुरु कोई भी आपके परिवार के अंदर अगर आप हनुमान जी की भक्ति करें, माँ दुर्गा की भक्ति करते थे, और वो आगे भी, क्योंकि जो जिस भी जिस भी इष्ट आराध्य की भक्ति करता है मरण उपरांत भी वो उसी ही भक्ति में जाता है।
हम्म। पूजा करते हैं,
अगर कोई प्रेत को पूज रहा है तो प्रेत भी आपके घर में आपके परिवार को उजाड़ेगा, क्योंकि अगर कोई मसान को पूज रहा है तो मसान भी आपके घर के अंदर जागृत होकर वो आपके परिवार को उजाड़ेगा। ये बात याद रखना, जो जैसी भक्ति करता है उसको वैसी ही कृपा प्राप्त होती है। अगर गलत तंत्र प्रकार की करते हो तो उसी योनि को आप प्राप्त कर लेते हो, उसी को उसी के बाद ही आप जाते हो। अगर गलत प्रकार की साधना कर रहे हो, गलत प्रकार की प्रक्रिया आप जाप कर रहे हो, गलत प्रकार की किसी का बुरा करने के लिए तंत्र को आप तंत्र का ज्ञान को हासिल किया है आपने, तो आप उसी अवस्था में ही चले जाओगे।
चला रहे हो।
अगर आप देव की अवस्था की पूजा कर रहे हो, देवी की पूजा कर रहे हो, तो मरण उपरांत भी आप उन्हीं की ही कृपा के पात्र बनोगे, उन्हीं की यक्षिणियां बनोगे, उन्हीं के दूत बनोगे, उन्हीं के वीर बनोगे। तो अगर ये बात आपको समझ में आ गई होगी कि आपके ऊपर किस देवी देवता की कृपा है, ये आपके ऊपर भी दो मिनट में आप समझ सकते हो इन बातों से। दो मिनट के अंदर आपको इन बातों का पूरा अनुभव हो जाएगा कि आपके ऊपर किस देवी देवता की कृपा है। आप अगर भगवान की पूजा कर रहे हो, पितृ की पूजा कर रहे हो, किसकी भी पूजा कर रहे हो, उसकी कृपा जरूर होती है हमारे ऊपर, ये सच्चाई है। अगर हम अब लेकिन कईयों के पास प्रत्यक्ष में होती है, कईयों के पास अप्रत्यक्ष। प्रत्यक्ष में ऐसे कि कई बार हमें जो शक्तियां हैं अनुभव देती है, इशारे देती है, समझाती है, लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि हम मुसीबत में होते हैं तो अदृश्य रूप में कहीं ना कहीं से हमारी रक्षा हो जाती है, तो वो अप्रत्यक्ष रूप में भी वो शक्ति हमारी रक्षा कर रही है।
शरीर
तो दो मिनट के अंदर आपको ये बात समझ में आ गई कि आप समझ सकते हो इस बात को, आप जान सकते हो कि किस प्रकार से आपके ऊपर किस देवी देवता की कृपा हो सकती है।
devta ki kripa.
तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी।